लगातार निर्णय पर निर्णय होते जा रहे हैं, आश्चर्यजनक निर्णय। पहले प्रत्यक्ष रूप से जो मतदान होने वाला था मेयर के लिए वो अप्रत्यक्ष रूप से किया गया, फिर परिसीमन को लेकर भी बहुत सारे विवाद हुए और उसके बाद हाइब्रिड जो मॉडल है वो लागू किया और अब तीन शहरों में नगर निगम, दो दो नगर निगम करने का फैसला किया गया। और इसी पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ बहुत सारे गणमान्य व्यक्ति मौजूद हैं। मैं चर्चा की शुरुआत करूंगा मोहन जी आपसे। लगातार निर्णय, क्या इतने निर्णय किसी भी चुनाव के लिए पहले देखे आपने?
ये हमारे लिए जनता के लिए ऊपर एक वजन है ये। और चूँकि मेयर का एक हमारे जयपुर में एक मेयर है और अभी राजस्थान पत्रिका का एक सर्वे आया था, उस सर्वे के अंदर साठ पैंसठ परसेंट के करीब लोग ये चाहते हैं कि सीधे जनता के द्वारा मेयर चुना जाना चाहिए। और कांग्रेस मुझे लगता है इसी गफलत गफलत के अंदर है कि वो निर्णय नहीं ले पा रही सही मायने में। आज जैसे मंत्री लोग विरोध कर रहे हैं, एक दूसरे खुलेआम आके स्टेटमेंट दे रहे हैं, ये भी एक स्थिति जनता को गुमराह करने की स्थिति लग रही है। और मैं तो कांग्रेस को कहूँगा कि ईश्वर उनको सद्बुद्धि दे, वो सही निर्णय ले और जनता के साथ ज़्यादा वजन डाल करके, अभी भी समय है, बहुत शांतिपूर्ण तरीके से अच्छा से निर्णय ले और जनता को इस गफलत से बाहर निकाले।
खेमचंद जी, क्या वास्तव में सही करें मोहन जी की वास्तव में गफलत की स्थिति है प्रदेश में?
निकाय चुनाव को एक फुटबॉल बना दिया। पहले गहलोत साहब ने कैबिनेट मीटिंग में तय किया कि प्रत्यक्ष रूप से चुनाव होगा, पर जब राजस्थान की वर्तमान परिस्थितियां और भारतीय जनता पार्टी को जिस प्रकार लोगों का समर्थन मिल रहा है, उसकी बौखलाहट के कारण कांग्रेस सरकार और उनकी पूरी कैबिनेट चिंता में है कि उन्हें कहीं एक भी निकाय का प्रमुख नहीं मिलेगा, इसलिए उन्होंने उस निर्णय को बदला और हाइब्रिड निर्णय, एक नया निर्णय जनता पर थोपने का काम किया। इसके बावजूद जब उनके अपने दो मंत्री रमेश मीणा जी, प्रताप सिंह खाचरियावास जी ने इसका विरोध किया, आज के अखबार में आप सबने हमने देखा भी है, और यहाँ तक कि उप मुख्यमंत्री जी भी इसके विरोध में। कहीं ना कहीं सरकार अपने आप अपनी स्थिति को देख नहीं पा रही है, समझ नहीं पा रही है, और राजस्थान की जनता का दुर्भाग्य है कि ऐसी सरकार उनको मिली है कि आने वाले समय में निकायों में जो चुनाव होंगे, कहीं ना कहीं उन चुनावों में जनता इस बात का बदला लेगी।
भंवर जी, क्या लगता है आपको, क्योंकि ये माना जा रहा है कि जब अप्रत्यक्ष रूप से होगा, अप्रत्यक्ष रूप में भी वार्ड पार्षद चुने जाएंगे और मेयर बनने के इच्छुक व्यक्ति का पार्षद बनना भी जरूरी नहीं है, तो ये प्रक्रिया कुछ आपको नहीं लगता कि कुछ गड़बड़ा देगी सारा सिस्टम, पैसे वालों का या कुछ हॉर्स ट्रेडिंग जिसको एक शब्द दिया जाता है वो सब चीज़ें शुरू हो जाएंगी?
ये तो भारत में चल ही रहा है ना, कोई नया थोड़ी है। अब तो एलिफेंट ट्रेडिंग बोलो, हॉर्स ट्रेडिंग तो खत्म हो गई अब।
अच्छा,
<laughs> अब तो हाथी खरीदते हैं लोग।
मतलब ये लीगली लीगली तरीके से होने लग जाएगा
सारा हो ही रहा पूरे देश में। जहाँ दो सीट आती है वहाँ सरकार बन जाती है किसी की भी, जहाँ एक भी एमएलए नहीं हो वहाँ सरकार बन जाती है। तो सब ये तो देश में चल रहा है। अब जहाँ तक नगर निगम का सवाल है, सरकार नए नए फार्मूले लगा रही है, तो आप ये देखिए कि चेंज करने का और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर इसमें मौका मिलता है तो उसमें कोई बुराई वाली बात नहीं। अब ढाई सौ पार्षद बनेंगे और बनने भी चाहिए। भारत का जब संविधान बना, पच्चीस हज़ार रुपये के एमएलए का प्रोविज़न है और पिछहत्तर हज़ार रुपये का एमपी का है। आज एक एक करोड़ पे एक एक एमपी है, क्योंकि आज जो विधान हमारा कह रहा है उसके हिसाब से भी हम नहीं चल रहे पार्लियामेंट में। इनमें राजस्थान में 200 एमएलए हैं, वो बरसों से चले आने, बाहर आबादी बढ़ती जा रही है। जब चार करोड़ थे तब भी 200 है, अब साढ़े छह करोड़ हो गए तो भी 200 है।
लेकिन लेकिन यहाँ तो स्थिति है कि पाँच महीने पहले तो आपने 93, 94 से करके डेढ़ सौ किए थे, अब आप ढाई सौ करने जा रहे हो। तो पंकज भाई क्या लगता है आपको, ये मतलब जनता के लिए फ़ायदेमंद है जैसा कहा जा रहा है, या फिर बहुत सारी समस्या भी इसमें आने वाली हैं?
तो अच्छी बात है, ढाई सौ में इसमें नुकसान तो क्या है?
नहीं देखिए, समस्या ही नहीं, बल्कि मैं कह रहा हूँ कि एक तरफ तो राज्य सरकार जो है पैसे का रोना रो रही है कि बजट नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि ढाई सौ पार्षद आकर के काम ढाई सौ पार्षद को यदि करना है, जब तो एक एक व्यक्ति अपना काम कर ही रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है। यदि उनके लिए भी स्टाफ की आवश्यकता है, जब आपके पास में भर्तियाँ जो है सेक्रेटरीट में ही नहीं है, आपके पास में नए डिपार्टमेंटों में नहीं है, पढ़ाने के लिए टीचर नहीं है, स्वास्थ्य के लिए डॉक्टर नहीं है, उसके लिए नर्स नहीं है, और आप जो है संख्या बढ़ा रहे हैं पार्षदों की, उसके बाद कह रहे हैं कि साहब ये लोग काम करेंगे। मैं कह रहा हूँ कि अभी आपने लगातार मुख्यमंत्री जी ने जो है बड़े दौरे किए, जिसमें तिहत्तर परसेंट तक ऑफिसर्स जो हैं वो जो है एबसेंट पाए गए, और उसके बाद आप जो ढाई सौ करेंगे उनका कंट्रोल करने के लिए कौन आएगा भाई, उनको तो बताइए कि वो कहाँ से आएंगे, पहली बात। दूसरी बात, जो नगर निगम की बात कर रहे हैं कि आज आप नगर निगम बनाना चाहते हैं या इनको पंचायतें बना करके जो है म्यूनिसिपल, म्यूनिसिपैलिटीज बना करके रखना चाहते हैं, क्योंकि ढाई सौ पार्षदों का जगह मुझे आप बताइए कि जहां पर ढाई सौ हैं वहां पर निगम के बोर्डों की पोजीशन क्या है और वहां काम कैसे हुए। मैं कह रहा हूं कि जितने काम यदि पहले बोर्ड के अंदर हुए, उसके बाद लगातार यदि डिटोरेशन आया है, उनके कारण क्या रहे। अभी जिसकी सरकार है उसी की पार्षद जो है वो क्या करती हुई पाई गई, वो बाकायदा आपने सब लोगों को दिखाया गया। तो मैं कह रहा हूं कि इनके ऊपर कंट्रोल करने के लिए क्या व्यवस्था रहेगी, इनको करने के लिए। दूसरा, आ रहा हूं मैं, आ रहा हूं मैं, आ रहा हूं, आपके बीच में बोला नहीं मैं, मैं आपके बोला नहीं, अरे भाई आपके बोला नहीं मैं आपके बीच में, नहीं आपका तो देखिए ये बीच में, बीच में नहीं बोला,
आपका तो राष्ट्रीय अध्यक्ष ही पकड़ा गया, रिश्वत लेते हो तो चलो पार्षद है तो देश में है, उसमें कोई नई बात थोड़ी है।
भंवर जी, भंवर
रिश्वत तो ले रहे हैं सब, मैं ये नहीं कह रहा
देखिए बीच में नहीं बोलेंगे,
जी एक बार, हाँ भंवर जी
रिश्वतखोर नहीं है,
नहीं ये क्योंकि ये मंच नहीं है
मुद्दे की बात।
मैं कह रहा हूं मुझे क्यों बोल रहे तो आपका तो राष्ट्रीय अध्यक्ष
और डिबेट को डिबेट की तरह से रहने दें। और ये मैं बताऊंगा कि
तो आप, आपको लगता है कि
भी पकड़ा गया ना, तो
हमारा, हमारा तो
संसाधनों की कमी होगी निश्चित रूप
भ्रष्टाचार तो अड्डा बना हुआ
नहीं नहीं देश में,
से?
सब जगह।
देश में शासन
सही साहब,
मैं कब कह रहा हूँ कांग्रेस वाले राय
है, देश में
सही
दूध के
शासन है
साहब, सही साहब, भंवर जी,
धुले, आप भी
उसका, और इनकी तो, इनकी तो बाहर चले
भंवर जी,
दूध के धुले नहीं और वो भी दूध के धुले
गई,
भंवर
नहीं है, दोनों एक
इनकी तो, इनकी
जी, सही साहब को दीजिए एक
हो।
तो, इन तुम्हारा तो बंगाल तक से साफ हो गया, बचा कहाँ है?
बार। क्या वास्तव में, वास्तव में अब रेवेन्यू कहाँ से आएगा?
अब तो नॉर्थ कोरिया बचा है खाली आपका। मैं कह रहा हूं अब तो बचा कहाँ है भाई, आधे लोग है कहाँ?
क्या लगता है रेवेन्यू कहाँ से आएगा? आप
हाँ बचा कहाँ है अब जो बचेगा अब, अब पकड़ जाएंगे।
पंकज भाई, पंकज जी क्वेश्चन सही हिसाब से है कि रेवेन्यू जनरेशन कहाँ से होगा? इस चीज़ का रेवेन्यू जनरेशन कहाँ से होगा? आपको लगता है ढाई सौ हो जाएंगे, जहाँ जहाँ अस्सी अस्सी मतलब एक सौ साठ हो जाएंगे, बीकानेर में, कोटा में भी बढ़ेंगे, तो ये रेवेन्यू आएगा कहाँ से और सारी चीज़ें संसाधन आएगा कहाँ से? एक तरफ तो सरकार रेवेन्यू, रेवेन्यू का रोना रोती रहती है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये फैसला जो है रेवेन्यू पे बहुत असर डालेगा। क्यों? जयपुर में जेडीए और नगर निगम दोनों अभी कर्जे में है। अब दो मेयर होंगे, वार्ड पार्षद बढ़ेगा, वार्ड पार्षद बढ़ेंगे तो खर्चा तो बढ़ेगा।
लेकिन इससे एक ही है कि जनता का फ़ायदा हो सकता है प्रैक्टिकली कि मान लो पाँच हज़ार की जनसंख्या पर अगर मेयर होगा तो उसकी पकड़, जनता की पकड़ आसान होगी और उसका बेनिफिट जनता को सीधे रूप में मिलेगा कि वो हाथों हाथ पार्षद को पकड़ के वो अपने काम करा सकेंगे।
मतलब जनता के हिसाब से अच्छा है।
लेकिन इसमें जो इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट जो मेयर जो बनाया जा रहा है, उसमें कहीं ना कहीं ये नेताओं की गालमेल ज़रूर है कि जब प्रतिनिधित्व आप जनता का ले रहे हो तो मेयर भी उनका ले क्यों नहीं ले रहे हो आप?
इसमें एक चीज़ और भाई साहब मैं आपको रोकना चाहूँगा कि आपको नहीं लगेगा कि राजनीतिक जो द्वेषता है वो वार्डों में पहले तो क्या होता था कि एक वार्ड में मान लीजिए एक है, बड़ा वार्ड था, अब छोटा वार्ड होगा, हर आदमी के मन में ये होगा कि हाँ मुझे भी बन जाना चाहिए, मुझे भी बन जाना चाहिए।
देखो महेश जी, राजनीतिक प्रतिद्वंदता ही तो रहेगी, वो तो आप गाँवों में भी है, शहरों में भी है, उससे कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता। परंतु सरकार की जो अभी भ्रामक स्थिति जो सामने आ रही है ना, उससे हँसी हो रही है, बड़ी हास्यास्पद स्थिति हो रही है। आप देखिए, पहले सरकार कहती है कि साहब हम मेयर का प्रत्यक्ष चुनाव करेंगे, उसके बाद फिर वो पलटी मारती है, फिर वो कहती है कि नहीं हमारे पा-, पार्षदों में से ही चुना जाएगा। अब एक नया सिस्टम लिया है जैसा अब हाइब्रिड होगा। मैं समझता हूँ हाइब्रिड से तो केवल पूंजीपति लोग हैं जो पार्षदों की बोली लगा के और फिर वो निकायों के प्रमुख बन पाएंगे।
सुधीर भाई,
जो अभी नया डिसीजन आया है ये शहर के अंदर में भी विरोधाभास पैदा करेगा। दो नगर निगम बनाएंगे, आपकी मैन पावर कौन से क्षेत्र में कौन सा आदमी जाएगा, आपकी रेवेन्यू जो है वो जनरेशन कहाँ से हो रही है, कि विद्याधर नगर से हो रही है कि मालवीय नगर से हो रही है, बहुत ज़्यादा झगड़ा बढ़ जाएगा। दोनों नगर निगम आपसी विकास का कार्य नहीं करके जो लगता है आपस के झगड़े बढ़ जाएंगे, आपस के कि उसका ज़्यादा बजट एलोकेट हो गया, मुझे कम हुआ, वहाँ नाली बनी, वहाँ सड़क बनी। मुझे लग रहा है जो काम होना चाहिए वो जनता से, लोकल आम आदमी से जुड़ के काम होना चाहिए। आप इसको जो हम जितने भी निकाय,
लेकिन ये तो इधर से एक आवाज़ आई थी कि वो तो जनता के लिए फ़ायदेमंद होगा।
हाँ, तो वो कैसे कोई समझ से बहुत ज़्यादा इससे कंफ्यूजन की स्थिति हो जाएगी।
हाँ विजय भाई,
ये पार्षद का उसका मतलब ही नहीं समझ पाए। उपमहापौर भी कह रहे हैं, सरकार को आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। पार्षद एक कड़ी होती है उस गरीब आदमी की जो भामाशाह बनवाने के लिए खड़ा होता है। पार्षद कड़ी होती है उस आदमी की जो आधार कार्ड से लिंक करवाना जाता है।
नहीं, आप, आप समझ रहे हैं, दो, दो निगम, दो निगम की बात कर रहे हैं हम लोग, हम दो निगम की बात कर रहे हैं।
पार्षद कड़ी होती है उस आदमी की जिसको अपनी पेंशन बनवानी होती है, विधवा पेंशन, वो पेंशन।
आप एक शहर के अंदर में आपका ट्रैफिक से आप,
आप बात कर रहे हो पार्षद को भ्रष्टाचार, आप बात कर रहे हो उस चीज को लेकर के। अरे पार्षद, बल्कि मैं पार्षद विधायक शिलालेख, पार्षद शिलालेख लगवाता है तो उस पर पहले विधायक का नाम आता है, रोड बनती है तो विधायक का नाम आता है।
सर दिल्ली में चार हैं सर, उसका जियोग्राफिकली कितना बड़ा है वो जियोग्राफिकली है, उसको पार्टीशन करने के अलग-अलग हिस्से हैं।
पार्षद की गरिमा नहीं समझ पाए आप।
पूर्वी दिल्ली, पूर्वी दिल्ली यमुना के पार का इलाका है, बाकी अलग-अलग इलाके हैं।
आज मेरी बात सुनिए, आज मेरी बात सुनिए, आज अगर पार्षद बनते हैं 250 तो उस गरीब आदमी को फायदा होगा, उस गरीब कार्यकर्ता को फायदा होगा, उस कार्यकर्ता को फायदा होगा।
यहाँ पर ऐसी कोई स्थिति नहीं है, ऐसी कोई स्थिति नहीं है साहब। कुछ नहीं, सब अपनी राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं, सब राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं, कोई भी जनता को नहीं देख रहा।
बड़े नेता नहीं चाहते कि कोई छोटा कार्यकर्ता आगे बढ़े, और ये खास करके भारतीय जनता पार्टी की परिपाटी है। उनकी डीसीसी में उनकी, उनकी यस।
विजय भाई, हम सूरज जी से बात कर लेते हैं क्योंकि एक जो नाम होगा जयपुर नगर निगम का वो हेरिटेज होगा।
तो सूरज भाई, क्या लगता है आपको वास्तव में हेरिटेज के लिए कोई काम हो पाएगा? क्योंकि यूनेस्को वाला भी जो चीज़ हुआ था वो वाल सिटी के लिए हुआ था और उसके बाद जब डिसीजन हुआ उसके बाद भी उतना काम नहीं हुआ। अब ड्रोन से भी सर्वे कराया जा रहा है, तो क्या ये हेरिटेज नगर निगम बन जाएगी तब इतना काम हो पाएगा?
देखिए, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से ये अप्रत्याशित निर्णय सरकार कर रही है, लगातार कर रही है, इसके अंदर कोई योजनागत निर्णय मुझे नहीं लगता है कि कुछ हो रहा है और लोगों को भी नहीं लग रहा है। सबको ये लग रहा है कि सरकार कहीं हार की बौखलाहट के चलते हुए और लोकतांत्रिक पिच पे लगातार फिसलन भरे निर्णय कर रही है, तो लोगों के अंदर इनकी जो क्रेडिबिलिटी है वो बिल्कुल खत्म हो रही है। आप देखिए कि पहले घोषणा पत्र में ये कहा कि डायरेक्ट मेयर का इलेक्शन होगा, डायरेक्ट मेयर के चुनाव होंगे। उसके बाद में ये कहा कि खबरें आने लगी कि भाई इनको कहीं हारने का डर लग रहा है तो इसलिए वो जो है पार्षद चुनेंगे, और उसके बाद में हाइब्रिड का सिस्टम आ गया। आप ये देखिए, आप कौन सी जमीन को बंजर करना चाह रहे हैं इस हाइब्रिड सिस्टम से? लोकतांत्रिक मूल्यों की आप रक्षा नहीं कर पा रहे हैं और लोगों के अंदर तरह तरह की भ्रांति आ रही है। आप किसको ओबलाइज करना चाहते हैं? आप अपने कार्यकर्ताओं को ओबलाइज करना चाहते हैं तो आपके पास में है ना 2000 नियुक्तियां, ऐसे जो बोर्ड है, निगम है, ढांचे सब सरकारें करती है, आप भी करो।
हालाँकि सूरज भाई, ये मुझे लगता नहीं है कि जो दो नगर निगम का जो डिसीजन है ये अप्रत्याशित है।
लेकिन
आपको ध्यान होगा पंकज जी कि हम जब पिछली बार परिसीमन की जब चर्चा की थी इसी जगह पे, तब हमने उस समय भी चर्चा की थी कि दो मेयर की बात हो सकती है, अंदर वाला जो पुराना परकोटा वाला इलाका है और जो नया वाला इलाका है, इनको अलग अलग किए जा सकते हैं।
इनकी विश्वसनीयता, इनकी महेश जी, इनकी तो विश्वसनीयता है।
तो मुझे लगता है जब सही सरकार आई तब से ही इसी चीज़ पर विचार हो रहा है।
देखिए, मैं कह रहा हूँ सर, मेयर दो करें या एक करें, आप एक बार पुराने उस पर जाइए। मेरे ख्याल में सत्तर के दशक में जब चुनाव बंद हुए थे तो यही कांग्रेस की सरकार थी, जिस टाइम पे बंद हुए थे तो बंद होने का कारण भी एक ही था। आज सबसे अप्रत्याशित निर्णय आप देखेंगे तो नवंबर में जो है कार्यकाल खत्म हो रहा है नगर निगम का, और कार्यकाल खत्म होने के बाद आप छह महीने बढ़ा रहे हैं, तो उसके बाद छह महीने का कार्यकाल किसके हाथ में रहेगा? प्रशासक नियुक्त होगा। और जब प्रशासक एक बार नियुक्त हो जाते हैं तो आपने बहुत सारी एजेंसीज देखी, फार्मेसी काउंसिल देखी, ये देखी कि जहां पर सालों बीत गए और उसके बाद चुनाव नहीं हुए। क्या ये लोकतंत्र को खत्म करने की कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये परिपाटी है?
आज हम बात कर रहे हैं स्थानीय निकायों को लेकर बदले जा रहे निर्णयों पर, क्योंकि इसको लेकर कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। तो यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद हमारी चर्चा जारी रहेगी।
चुनो वो जो हो परफेक्ट, जैसे नया बहार सिलेक्ट आ गया है स्वाद में परफेक्ट बहार सिलेक्ट, बहार सिलेक्ट। अब लाइफ लगेगी परफेक्ट जब मुंह में होगा Bahar select.
Bahar Select, the heritage Pan Masala by Pan Bahar.
जिस घर में हो शेमारू भजन वाणी, वो घर मंदिर सा कहलाता है। पाइए हजार से भी ज्यादा प्रीलोडेड भक्ति गीत।
आज गुड़िया इतनी चुप क्यों है? अरे तुझे तो बुखार है। ब्लड टेस्ट करना पड़ेगा। पता है क्यों? मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया जैसी बीमारी बुखार बनकर ही तो आती है। समझ गई ना?
अब तो बच्चे भी जानते हैं, बुखार होते ही खून की जांच करवाएं, औरों को भी समझाएं। यह जांच सभी राजकीय चिकित्सा संस्थानों में निशुल्क उपलब्ध है।
Now as we go slightly to the right side, one, two, and the machines who actually count. Hold your breath, like a dolphin in the ocean, the sirens in for the dolphins leap. And here we go. And here comes number four, accelerating to join his team. The team performs under the ever-watchful eyes of the team safety officer. Today's safety officer is Squadron Leader Gopi Krishna, assisting him are the videographers. As the team prepares for the next maneuver, a word about the maintenance team who
ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। अप्रत्यक्ष, परिसीमन, हाइब्रिड और फिर दो दो मेयर, आखिर ये निर्णय क्यों? इसी का जवाब मांग रही है जनता की आवाज और इसी पर हम बात कर रहे हैं।
प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से मेयर का चुनाव करना, दो दो मेयर होना, हाँ ठीक है, जयपुर में दो मेयर हो सकते हैं जनसंख्या आबादी के अनुसार, जोधपुर में कोई आवश्यकता नहीं है दो मेयर की, कोटा में कोई आवश्यकता नहीं है दो मेयर की, लेकिन सर, सरकार कहीं न कहीं इस पर राजनीति कर रही है और राजनीति में इसमें जो सरकार के नेता हैं, जो धुरंधर नेता हैं, उनका इसमें साठगांठ जरूर है। और जहाँ तक क्या है कि अब कर ढाई सौ हम पार्षद पार्षदों का वो कर देते हैं, हैं तो इसमें जो रिजर्वेशन वाले कैटेगरी के लोग हैं उनको तो खैर उनका जो कोटा है वो तो देना ही पड़ेगा, उससे तो आगे बढ़ ही नहीं सकते। लेकिन जो अब हाँ जी, अब ढाई सौ में होगा।
नहीं, पहले तो जैसे डेढ़ सौ में ही होता, अब ढाई सौ में होगा, फिर से नया होगा। इधर शेर सिंह जी,
परिसीमन का विवाद पहले भी उठा था, उस समय हर कार्यकर्ता की जितनी भी कंप्लेंट्स थी उनको दरकिनार किया गया था। मैं ये पूछना चाहता हूँ कांग्रेस सरकार से कि जब छः महीने पहले आपने डेढ़ सौ वार्ड किए थे तो छः महीने में ऐसी क्या जनसंख्या बढ़ गई कि आपने इनको ढाई सौ वार्ड किए हैं? पिछले आठ महीने में जो चार निर्णय लिए गए हैं उससे ये साबित होने वाला है कि कांग्रेस सरकार के मंत्री जी दुबे जी बनने वाले हैं।
जो जिन्होंने जो अभी निर्णय लिए हैं, आम जनता ये महसूस कर रही है कि अभी जो निर्णय ले लिए इन्होंने, क्या ये होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि लगातार जो निर्णय परिवर्तन हो रहा है तो आम जनता के मन में ये विचार है कि ये निर्णय रहेंगे या नहीं रहेंगे, क्या पता कल फिर वापस ये बदल जाए निर्णय। आम जनता के मन में ये विचार है फिर पलटू लगातार निर्णय बदले जा रहे हैं तो ये बिल्कुल बदलते जा रहे हैं।
पीछे धर्मेंद्र ये कह रहे आपको भी है ऐसा कि निर्णय रहेंगे या नहीं रहेंगे? धर्मेंद्र
जैसे बढ़ाने का मामला है तो उससे इकाई जितनी छोटी होगी लोगों को लोगों की पहुंच उतनी ही ज़्यादा होगी। ये तो लोगों के तो हित में है। अब मंशा सरकार की क्या है वो मायने रखती है।
देखिए, मैं ये चीज़ बताना चाहता हूँ, जयपुर शहर की अगर पर्टिकुलर अपन बात करें कांग्रेस सरकार इक्यानवे डेढ़ सौ ढाई सौ की बात छोड़ दे कांग्रेस सरकार को ये साफ लग रहा है कि वो बुरी तरीके से फ्रस्ट्रेशन में है, वो बुरी तरीके से जयपुर से हार रही है। उनकी इंटेलिजेंस ये रिपोर्ट आई है, उनके नित नई तरीके से जो नित नए निर्णय जो बन रहे हैं उससे ये साबित हो चुका है कि दो पावर सेंटर जो कांग्रेस सरकार के अंदर बने हुए हैं। अभी अभी राजस्थान के उप मुख्यमंत्री जी का बयान आया है कि ये इस तरीके से होना गलत है, ये लोकतंत्र के लिए खतरा है।
वो जवाब दे रहे हैं विजय विजय जवाब।
भविष्य ज्ञाता ही सारे भारतीय जनता पार्टी में बैठे कांग्रेस का लिखने वाले। जो देखे जो ये कह रहा है कि साहब कांग्रेस के चार पार्षद नहीं आएँगे, महापौर नहीं बनेगा। अरे तुम तुम्हारी तो संभाल लो, वो बुआ जी रूस के बैठी है उसको मना लो। आज तक उनसे जो प्रदेश अध्यक्ष बने हैं उनसे मिलने नहीं गई है, जो प्रदेश अध्यक्ष बने उनसे मिलने नहीं गई।
नहीं, भविष्यवक्ता तो कांग्रेस में भी है। आज भी मंडावा में किसी ने कहा कि अड़तीस सौ साठ वोटों से जीतेंगे, अड़तीस हज़ार छह सौ वोटों से जीत जाएँगे। हाँ
हरियाणा के मौसा जी और जो है महाराष्ट्र के फूफा जी दोनों को देख लेना, सामने आ जाएँगे।
भाई जनता चुने और जनता के लिए काम करे और जनता की आवाज़ बने, जो तो लोकतंत्र है। लेकिन यह भारत में अंधेर नगरी चौपट राजा, टके से राजा, ढाई सेर खाजा, जनता तो बिल्कुल अंधी है।
और राजा भी बहुत सारे हैं।
यहाँ भले डिबेट कर ले हम, आधा घंटे की डिबेट करने के बाद घर जाके वही सब हाथ फेरा सिर पर सब चौपट चट।
तो हम यही चाहते हैं यहाँ से जनता की आवाज़ से कोई मैसेज जाए।
लोकतंत्र जब तक नहीं होगा, सुनो, लोकतंत्र जब तक नहीं होगा, जब तक एक और दो आदमी की मोनोपोली नहीं खत्म नहीं होगी।
हाँ सीताराम जी।
देखिए ये कांग्रेस सरकार नहीं है जो ये तुगलक की सरकार है।
नहीं, युवा युवा तो खुश हो रहे होंगे ना कि आप मुझे भी मौका मिलने वाला है।
नहीं नहीं सर युवा खुश होना चाहिए। ये कह रहे हैं कि साहब ज़्यादा पार्षद होने से विकास होगा।
जब वार्ड बढ़ गए तो ज़्यादा लोग चाहेंगे।
सर ज़्यादा पार्षद होने से विकास नहीं होता। विकास तो विकास तो नगर निगम में जो रेवेन्यू जनरेट होगा उसी से विकास होगा। ये तो गली गली में पार्षद एक एक कार्यकर्ता को छोटा छोटा पार्षद बना के छोड़ देंगे, इससे कुछ नहीं होगा। आए दिन सरकार अपने निर्णय बदल रही है, इससे जनता में भ्रामक स्थिति पैदा हो गई है। चुनाव करेंगे और बाद में कहते देगा पार्षदों के थ्रू चुना जाएगा, तो सर इससे कोई नहीं होगा, बल्कि जनता में भ्रामक स्थिति है।
रेवेन्यू की बात हो रही है बार बार में। ये भारत में सर जी।
वो
रिजर्व बैंक का एक एक पॉइंट तीस लाख करोड़ रुपया रिजर्व बैंक से ले लिया जाता है, जबकि वो इमरजेंसी में काम आना होना चाहिए।
अजी वो देश की सेविंग थी, उसमें आपको इंटरफेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
और ये एक पॉइंट छिहत्तर लेकर कॉर्पोरेट को बांट दिया गया।
हमारी देश की सेविंग थी, देश के काम आ रही है।
रेवेन्यू की फिक्र कहाँ से होगी आप लोगों को?
सर सर कांग्रेस की तरह नहीं है जो अरे सर हम कौन, कांग्रेस की तरह विदेश में पैसा भेजते हैं, हमारी भाजपा सरकार वैसी नीतियों नहीं चलती।
कहाँ फिक्र है आपको रेवेन्यू की? इकोनॉमी की व्यवस्था डाउन हो रही है, अर्थव्यवस्था बिल्कुल गर्त में जा रही है।
अपने साथ मनोज जी भी जुड़ गए, मनोज जी के पास आऊँगा मैं। पहले परिसीमन के ऊपर विवाद हुआ, वार्डों के परिसीमन को लेकर, उसके बाद फिर प्रत्यक्ष होगा अप्रत्यक्ष होगा, इसको लेकर बड़ा डाउट हुआ, फिर हाइब्रिड वाला लागू हो गया, फिर एक और ये दो दो मेयर वाला सिस्टम आज घोषणा हो गई। क्या लगता है आपको, सरकार निर्णय नहीं कर पा रही कि किस तरह से चुनाव करवाने हैं, किस तरह से लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होने हैं, किस तरह से गठन होना है, क्या लगता है आपको एज ए डिप्टी मेयर और आपने मेयर के रूप में भी काम किया, और दो मेयर जब बनेंगे तो कितनी कठिनाई आने वाली है?
देखिए, ये सरकार शुरू से ही कंफ्यूजन में है कि जब इन्होंने इनकी सरकार आई तो इन्होंने अपने घोषणा पत्र में लिखा कि प्रत्यक्ष प्रणाली से हम चुनाव कराएँगे। 30 जनवरी को ये विधेयक लेकर आए विधानसभा में, उसको पारित किया और पारित करने के बाद इन्होंने ये नियम बनाया कि महापौर के चुनाव और जो निकाय प्रमुख के चुनाव हम सीधे कराएँगे।
अचानक जब इनको लगने लगा कि पूरे देश में एक राष्ट्रवाद की हवा चली है, पूरा देश एक सुर में कांग्रेस मुक्त भारत की बात करने जा रहा है, तो इन्होंने अपने ही विधानसभा में लाए विधेयक को चेंज किया, इसको रिवोक किया। और कैबिनेट की बैठक में, विधानसभा में लेकर नहीं आए रिवोक करने के लिए भी, कैबिनेट की बैठक में। और आज मैं भी टीवी पर देख रहा था, आपके चैनल पर देख रहा था कि डिप्टी सीएम को इस फैसले की जानकारी भी नहीं है। तो जहाँ मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री में झगड़े चल रहे हो अंदर, और आज के अखबारों में देखा मैंने कि इनके दो दो कैबिनेट के मंत्री इनके फैसले का विरोध कर रहे हैं, तो ये सरकार क्या सरकार क्या करना चाह रही है? रोज़ एक नया एक फैसला, जिसे हम कहें कि बिल्कुल तुर्कमानी फैसला जिसे कहते हैं कि सर जो थोपा जाता है वो फैसला रोज़ एक नया लेकर आ रही है, फिर लगता है कि हमारा विरोध हो रहा है, हम फिर भी हारेंगे। मैं कहूँ ये इक्यानवे वार्ड के डेढ़ सौ वार्ड क्या दो सौ वार्ड कर ले, ढाई सौ वार्ड कर ले, तीन सौ वार्ड कर ले, अप्रत्यक्ष करा ले, प्रत्यक्ष,
लेकिन मुख्यमंत्री और यूडीएच मंत्री इस निर्णय को जनता के हित में बता रहे हैं।
मैं आपको इसीलिए कह रहा हूँ कि प्रत्यक्ष करा ले, अप्रत्यक्ष करा ले, कोई हाइब्रिड कोई नया तरीका लेकर आ जाए, बोर्ड भारतीय जनता पार्टी का बनने वाला है, चाहे 300 वार्ड कर ले, 500 वार्ड कर ले, 500 के 500 पार्षद बीजेपी के आने वाले हैं। कुछ भी तरीका अपना ले, ये बहुमत बीजेपी का होगा, बोर्ड बीजेपी का बनेगा। अब वार्डों की जो आप सीमा रखेंगे वो क्या सीमा रखेंगे, इसका कितना बोझ रेवेन्यू पर पड़ेगा। रेवेन्यू जनरेशन के का क्षेत्र अलग अलग क्षेत्र होता है। हमारे यहाँ आज भी जो है आप देखें कि शहर के बिल्डिंग बायोलॉजी अलग हैं, बाहर के अलग बायोलॉजी हैं। नए बायोलॉजी बनेंगे, नई अधिकारी कर्मचारी लगाने पड़ेंगे, सफाई कर्मचारी लगाने पड़ेंगे, रेवेन्यू के लोग आपको लगाने पड़ेंगे, एडमिनिस्ट्रेटर लगाने पड़ेंगे आपको।
ये ये बिल्कुल सही बात है।
तो आप कहाँ से लाएंगे ये?
हालांकि वहाँ पे एक टाउन हॉल है जिसमें हो सकता है नगर निगम शुरू हो जाए तो <laughs> हेरिटेज विधानसभा
आज 10 साल से आप देखिए जयपुर का जो पुराना परकोटा है उसके अंदर सरकारें जा ही नहीं पा रही वहाँ पे, और वहाँ पे
नहीं, इसमें भी संदेह होगा कि जो हेरिटेज जो नगर निगम होगा उसका नगर निगम का जो भी मेयर होगा क्या वास्तव में वो उधर से होगा या इधर से चला जाएगा?
ये भी तो बड़े संदेह की बात है ना कि ये लाएंगे कहाँ से। हाईब्रिड जो मेयर है, हाईब्रिड का उत्पादन कहाँ से होगा, ये देखने वाली बात है। वो कोई रसूखदार होगा या किसी नेता का पुत्र होगा या कोई नया ही उत्तराधिकारी बना करके लाएंगे, वो एक बड़ी बात रहेगी। और आज हेरिटेज का विकास होता है तो इसका तो स्वागत होना चाहिए, लेकिन बात यही आ रही है कि सरकार की मंशा में, करनी में, कथनी में बड़ा लोगों को भ्रामकता फैलाई जा रही है और उसमें लोगों को कहीं ना कहीं संदेह जो है लोग व्यक्त कर रहे हैं। तो आपने एक मजाक बना करके लोकतंत्र को रख दिया है, इसका आपको जवाब देना पड़ेगा। जयपुर की जनता तो कहीं ना कहीं इनको माफ नहीं करेगी।
मजाक की बात तो सर मैं बहुत साफ बात करना चाहता हूँ कि पिछले दस सालों से जो देखने में आ रहा है, चाहे शासन बीजेपी का हो चाहे कांग्रेस को, इनको नहीं है चिंता आवारा पशुओं की, इनको नहीं है चिंता आवारा पशुओं की, इनको नहीं चिंता सीवरेज और नालों की सफाई की, इनको नहीं चिंता बीमारी फैल रही फॉगिंग करने की।
मजाक तो दस साल से ही बन रही है।
आप जाके देखिए जगह जगह स्टैंड है, वहाँ पे टिकट के ऊपर पैसा नहीं लिखा रहता है। जनता से मन मांगी रेट के पैसे लेते हैं और ठगते हैं उनको।
मैं कांग्रेसी हूँ, लेकिन इनको भी ये कहना चाहता हूँ, ये बिलबिला रहे हैं, खिलबिला रहे हैं कि हमारा क्या होगा। ये कार्यकर्ताओं की वैल्यू तो करते नहीं है। गहलोत साहब और गहलोत सरकार ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं की, कांग्रेस कार्यकर्ताओं की वैल्यू करी है, कांग्रेस कार्यकर्ताओं की वैल्यू करी है इन्होंने।
अजी साफ़ साफ़ कांग्रेस हार रही है, पूरा देश राष्ट्रवाद की भाषा में बोल रहा है, इसलिए आपकी कांग्रेस हार रही है, इसलिए बार बार नए नए कानून बना रहे हो, उनको रद्द कर रहे हो, फिर नए कानून बना रहे हो।
कांग्रेस कार्यकर्ताओं की वैल्यू करी है इन्होंने। फिर उसके बाद उसके बाद 250 पार्षद बनाए। और मैं फिर कहना चाहता हूँ, पार्षद का काम एक काम होता है, भामाशाह कार्ड बनवाना, भामाशाह कार्ड बनवाना, विधवा पेंशन बनवाना।
तो कुल मिला के आपकी आपकी नदियाँ डूबने वाली है, नुकिया डूबने वाली है।
पार्षद का काम होता है भामाशाह कार्ड बनवाना, विधवा पेंशन बनवाना, और इस प्रकार से।
जी आप, आपके ही मुख्यमंत्री का उप मुख्यमंत्री आज विरोध कर रहा है इसका।
लेकिन
आप
सर्कुलेशन से हो जाते हैं, बहुत सारे निर्णय सर्कुलेशन से होते हैं आज।
कांग्रेस बिल्कुल बौखला चुकी है, मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ।
बात बस आपको तो दिखता है बौखला चुकी आप हमारे भविष्य निधियों के, आप मतदाताओं के बीच में जाइए, उस उस मजदूर से पूछिए, उस मजदूर से पूछिए जो करनी चलाने जाता है।
बिल्कुल कांग्रेस बौखला चुकी है, इसीलिए आज ये पाँच पाँच फैसले हो रहे हैं और जयपुर की जनता के साथ मजाक किया जा रहा है।
उस जीएसटी के ग्राफ को देखिए आप, जीडीपी के ग्राफ को देखिए, आप भविष्य लिख रहे हो हमारा, आप कौन होते हो
कोई एक लोकतंत्र को बचाने की प्रक्रिया नहीं है, ये लोकतंत्र को खत्म करने का तरीका है।
एक बार विजय भाई
हमारा भविष्य लिखने वाले?
आप इस तरीके के कर रहे हो।
भंवर जी को दीजिए। भंवर जी, आप कह रहे हैं कि मैं कांग्रेसी हूँ, एकमात्र सब में कांग्रेसी आवाज आप बने हुए हैं, लेकिन ये सारे कांग्रेसी कहाँ गायब हो गए? क्यों नहीं जवाब देते इस सारी चीज का, सारे प्रश्न का, जनता की आवाज का जवाब क्यों नहीं देते?
कांग्रेस क्या, कांग्रेस तो जिंदगी भर है, अस्सी साल से कांग्रेस। ये तो कल आए, ये कल आए, ये तो ये पैसे, ये दस बीजेपी का पार्षद बीस लाख की गाड़ी, बीजेपी के माल पचास लाख के पास कहाँ से गाड़ी?
ये बहुत ये
क्या भ्रष्टाचार पनपेगा या नहीं पनपेगा?
सर देख लीजिए आप, राह चलता इंसान भी, राह चलता इंसान भी भारतीय जनता पार्टी की पोल खोल गया।
हम हम इसी मंच का स्वागत करते हैं, इसी मंच पे स्वागत करते हैं और जवाब भी चाहते हैं कि कांग्रेस क्यों नहीं जनता की आवाज की जवाब देती है, क्यों नहीं देती है?
बिल्कुल राह चलता इंसान भारतीय जनता पार्टी की। ये कांग्रेस वही कांग्रेस है जिसने आजादी दिलवाई।
क्या एक एक वो जो जनता की आवाज जिसको हम कह रहे हैं आम जन, वो एक बहुत बड़ा प्रश्न छोड़ गया है कि क्या वास्तव में इस सारे घटनाक्रम से भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलेगा? पैसे देंगे, मेयर मुझे बनाना, मेरा काम करवाना, छोटी छोटी जगह पे पैसा देना पड़ेगा लोगों को, ये क्वेश्चन उठा के गए। वो भाजपा पे या कांग्रेस पे नहीं उठा के गए, वो व्यवस्था पे उठा के गए।
देखिए, जब कांग्रेस की सरकार आई तो उन्होंने प्रत्यक्ष प्रणाली का चुनाव करने का एक उन्होंने आधार बताया कि अप्रत्यक्ष रूप से जब चुनाव करते हैं हॉर्स ट्रेडिंग होती है, खरीद फरोख्त होती है, और प्रत्यक्ष चुनाव कराने से ये सब बंद हो जाता है और जातिवाद नहीं फैलता। यह उनका वो आधार था। ये आधार मान के विधेयक लेकर आए, उसको पास करवाया। अब अचानक छः महीने में क्या हो गया कि वो हॉर्स ट्रेडिंग भी गायब हो गई, जो करप्शन होता था वो भी गायब हो गया, पैसे का लेन देन भी गायब हो गया, जातिवाद भी गायब हो गया, और दोबारा प्रत्यक्ष लेके आ गए। वो क्या अप्रत्यक्ष लेके आ गए। अब जब भी उनको लगा, उनका सर्वे हुआ कि हम तो हार रहे हैं, कोई राजस्थान में हार रहे हैं, तो उन्होंने फिर एक नया फरमान निकाला कि साहब मेयर का जो व्यक्ति होगा, इसका उम्मीदवार, उसको पार्षद होने की आवश्यकता नहीं है, यानी जनता द्वारा उसको चुनने की आवश्यकता नहीं है। इसका मतलब क्या होता है? कोई धन कुबेर को ढूंढेंगे ये, उसको ढूंढेंगे, या हो सकता है
महेश जी, भारतीय जनता पार्टी में विदेश मंत्री छारावा, वित्त मंत्री आरवा, ये
भैया भैया थोड़ा बात सुन लो यार,
ए, एक एक मिनट एक
क्या ज्ञान बताते
सुनने की क्षमता रखो
मिनट मोहन
हैं ये मेरे को समझ में नहीं
यार,
बात पूरी कर लेंगे लास्ट
आता।
अरे सुनने की क्षमता
इनका तो विदेश
में सवाल।
रखो ना।
मंत्री,
अरे सुनने की क्षमता रखो ना, सुनने की क्षमता रखो।
इनका विदेश मंत्री, इनका वित्त मंत्री हारा हुआ था जिसको जनता ने ठुकरा दिया। अब जो है इनकी
एक मिनट मोहन जी, बात पूरी करनी।
जैसा आपने कहा कि सिर्फ तीन शहरों के विकास की आवश्यकता है, पूरे राजस्थान को विकास की आवश्यकता नहीं है। तीन शहरों में क्यों किया इन्होंने ऐसा? तो एक हो सकता है कुछ ही नए और आदेश भी ऐसे आ सकते हैं।
बेटे को बना दिया, आप दो कदम आगे, आप दो कदम आगे चले गए हो, वो एक कदम चले, आप दो कदम आगे गए, तो ये दोनों की नीति तो
तुगलकी फरमान है ये, ये सरकार क्या चाहती है? ये सरकार का एक मंत्री आदेश करता है
निश्चित रूप से
एक।
और मंत्री इसका विरोध करते हैं, ये क्या कहना चाहते हैं समझ में नहीं आ रहा है इस समय।
सरकार द्वारा जिस तरह से अपने निर्णयों में बदलाव किया जा रहा है, आमजन में ये कंफ्यूजन है कि आखिर नवंबर तक या उसके बाद अगस्त 2020 तक जो चुनाव होने हैं तब तक और कितने निर्णय बदले जाएँगे और स्थानीय निकायों की जो स्वरूप होगा वो किस तरह का होगा। सरकार को या संगठन के किसी भी बड़े पदाधिकारी को आकर इस बात को स्पष्ट करना चाहिए कि आखिर सरकार किस तरह के स्थानीय निकाय चाहती है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगले एपिसोड में फिर किसी विषय पर बात करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।
महिला स्वयं सहायता समूह का कमाल, चौपाल राजीविका स्टोर। एक बार आकर तो देखिए। बाड़मेर का सुप्रसिद्ध कांथा वर्क, एप्लिक वर्क, राजसमंद का गुलाब शरबत एवं गुलकंद, बीकानेरी भुजिया।